स्वाज़त है दोस्तों अपने यूटूब चैनल आई टेकिनिकल कोर्श में दोस्तों ये इलेक्टिशन थेवरी और सेकंडियर की क्लास है और आज की क्लास है सोलहमी क्लास इसके पहले अपन पंद्रा क्लास कंप्लिट करा लिए हैं और अपन पढ़ रहें अब्जेक्टिव क्लास नहीं देखो देख लिजिए आपके लिए बहुत हल्फुल रहेगी अब जैसे आपके देखते हैं 111 नमट कोषण की बात करते है 111 नमट कोष्ण क्या क omnip क्यों का रहे हैं के DC जनरेटर पे स्प्लिट का क्या का रहे है एनी जो DC generator थी हम लोग वहाँ पर एक slip ring का यूज किये थे, एक split ring का यूज किये थे, अब यहाँ पर बोला है कि DC generator पर split ring का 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 है, जब हम split ring लगाते हैं तो उसमें हमें output में क्या मिलता है, option पहला यह है, नियत voltage बनाया रखना, option B है धारा को एक दिसा में एकत्रित करना, option C ब्रस पर voltage ड्राफ को कम करना, option D है rated की तुलना में terminal voltage बढ़ाना, जब हम लोग terminal पर, यानि कारवन बुरुष के जगह, कामूटेटर की जगह, slip ring का यूज किये थे, तो वहाँ पर जो slip ring का काम हुआ था, तो वह हुआ है, धारा को एक दिसा में कत्रित करता है, यानि हम तो वहाँ पर जो धारा होती है, वो AC मिलेगी नि, alternating current मिलेगी, यह जब मैं theory पढ़ाया था, तभी आपको बता दिया था, ठीक, slip ring यूज करोगे DC मिलेगी, यादि slip ring यूज करोगे, तो AC मिलेगी, तेहाँ पर slip ring का कार है, कि धारा को एक दिसा है, एक ही direction पर, यानि DC में, अगले question की बात कर लेते हैं, question number 12 है, 112, कि generator में brush बनाने के लिए किस सामगरी का यूज किया जाता है, जब generator था, generator पर कार्वन गुरुष का यूज किये थे, वहाँ पर हम लोग carbon के साथ और कौन सा मिस्तरण यूज किये थे, तो carbon के साथ graphite का यूज किया गया है, सब को carbon plus graphite को mix करके हम लोग बनाते हैं, next question है, question number 113, question है, question ये है, क्यों DC generator अपना अबसिष्ट चुमकत खो देता है, ऐसा क्या कारण है, कि जो generator का सेस चुमकत खतम हो जाता है, या अबसिष्ट चुमकत खो देता है, खराब कर देता है, किस कारण से, पहला option है कि लोड में भारी short circuit होने से, दूसरा है, बिना लोड के लगातार चलाने से, तीसरा है, बिना रुके लगातार चलाने से, चोथा है, रोटेशन की दिसा अधिकांसता है, बदलने से, क्या होता है, जब हम DC generator की घुनन की गती, गती की जो दिसा है, उसको हमेरी परिवर्टित कर देते हैं, कभ कारण यही है कि रोटेशन की दिसा अधिकांस बदलने से, सेश चुमकत खतम हो जाता है, खराब हो जाता है, इसलिए कम से कम generator की रोटेशन की दिसा बदलनी चाहिए, कोशन नमबर है, एक सो चुमकी सरकिट कैसे पूरा होता है, पोल, मैं बताया था, पोल क्या होता है, और योग एनि बॉड़ी, पोल है और योग एनि बॉड़ी के माद्धिम से, चुमकी सरकिट कैसे पूरा होता है, ओप्सन यह है, फिल्लक वाइल के माद्धिम से, ओप्सन भी है, कोर आर्मेचर कोर से, ओप्सन C है, पटलित पोल को होता है जो आर्मेचर पोर होती है उसी के माध्यम से हमारा योग और फोल के माध्य से चुमिकी सर्किट कंप्लीट होता है आला कोशन है 115 रहमा नम्मर कोशन है कि DC संट जनरेटर में DC संट जनरेटर पे लोड बढ़ाने पर टर्मिनल वोल्टेज कम क्यों हो जाता है जो ते जनरेटर है जैसे ही लोड काऊंध बढ़ा देते हैं तो टर्मिनल वोल्टेज क्यों कम हो जाती है कारण बताना है तो इसका कारण और उप्षन इससे ही होगा आर्मेचर प्रत्किरिया प्रभाव के कारण एनि जब किसी दी-सी जनरेटर पे हम होग लोड का पढ़ाया है आर्मेचर रेक्शन के बारे में अगला कोशन है एक सो सोलमा नम्मर कोशन यह है लंबी दूरी की बितरन लाइनों के लिए किस प्रकार के डीशी जनरेटर का उप्योग किया जाता है बहुत दूर लाइन हमें ले जाना है यहीं ट्रांस्मिट करना है एक जगह से दूसरी जगह 150 किलोमेटर की दूर पर रिंज पर यहीं एक जगह से दूसरी जगह हमें बिजली ले जाना है वो भी डीशी प्रकार के ले जाना है तो किस प्रकार का generator यूज़ करेंगे मैंने जब generator का यूज़ बताया था तभी बताया था कि DC जो generator में cumulative compound generator होता है cumulative compound generator को लंबी दूरी की बितरन यहीं जो transmit करते हैं बितरन लाइनों के लिए या distributed लाइनों के लिए इसका यूज़ किया जाता है cumulative compound generator का अगला कोशन है 117 नम्मर कोशन यह है कि DC generator में insulation प्रतिरोध को बेहतर बनाने के लिए किस विदी का उप्यूग किया जता है जो हमारा DC generator है generator में insulation resistance को बेहतर बनाने के लिए किस method का यूज़ करते हैं तो यह इसका right answer होगा D number रख रखाओ के दोरान मशीन में गर में हवा देना क्या होता है जब insulation का प्रतिरोध हमें अच्छा बनाए रखने के लिए जब हम अपने generator को रख रखाओ करते हैं तो उसमें heat एर दे सकते हैं गर में हवा देकर हम उसका प्रतिरोध उसी तरह बनाए रखेंगे जिस तरह पहले थाए उस प्रतिरोध कम होने नहीं देंगे या बढ़ने नहीं देंगे अगला question है अबसिष्ट चुमकत के आभाव में किस प्रकार का DC generator काम करता है इसका right answer होगा d number अलाग से उत्तेजित generator अलाग से उत्तेजित यानि separately excited होता है अबसिष्ट चुमकत के आभाव में किस प्रकार का DC generator काम करता है से पेटरली excited generator या अलाग से उत्तेजित generator बोल सकते हो यानि जो से पेटरली excited generator होता है उसमें अलाग से supply देना पड़ता है किसी भी प्रकार के से चुमकत जरूरत नहीं पड़ती जो से चुमकत होता है इसमें self generator जो self excited generator होते है उसके लिए यूज किया जाता है जो प्रधापुते जरूरत होते हैं उसमें हम लोग अलाग से ही supply देते हैं तब ही वो चलते हैं अगला कोशन है आर के वेल्डिंग के लिए किस प्रकार का DC generator को यूज किया जाता है जो आर के वेल्डिंग हम करते हैं उसमें जो DC का यूज किया जाता है वो तर डिफरेंसियल कंपाउंड जनरेटर क्योंकि मैंने बताया था जब यूज पढ़ाया थे कि कौन से जनरेटर है क्या है denganoton एक होती है लाइप बाइण एक होती है में वाइणिंग जो वाइनिंग होती हैं गैप बै latch कियो razor कि कुरूंड इए ऄहां पर कमधारा मौल जो यहां चेली कम होता है जो voltage का मान होता है ज्यादा होता है किसमें में बै साब को यूज के मेंD इसलिए आवसेकता पड़ी जो DC जनरेटर है यदि आपसे बोलता है कि बैव वाइनिंग की डिसस्ता क्या है बैव वाइनिंग क्यों करते हैं आप बताओ कि धारा कामान कम होता है डारा कामान ज्यादा होती है दो प्रकार के आर्मेचर में बैणिंग होती है एक लैप बैव explaining कि अगला कोशन है Dec generator पे Solideveral आख्षी सॉलीड फ्फोर vä ूलिड क्यों किया तैंब इनका यूँच क्यों किया जाता है क्योंकि चुम्हः किसी पःध के लिए रिलेचटेंस को कम करने के जो की पॉल को यूज़ करते हैं कारण यही है कि चुम्मे की पत जो चुम्मे की एक मार्ग होते हैं उसके जो रिलेक्टियंस का आमान कम हो जाता है जब हम थो लेटे हैं अगला कोशन है कोशन अगला है बड़ी शंता के DC Generator चोक बनाने के लिए किस धातू को प्यों किया जाता है बड़ी शंता के DC Generator जो चोक बनाने के लिए किस material किस धात्यों को यूच किया जाता है तो आप बताओगे rolled steel इसका right answer होगे D number road steel बड़ी छंता के DC generator के चोग बनाने के लिए यूज़ किये जाते है 23 number है question DC generator पे slipped ring का क्या कार रहा है सबको मालूम होगा एक ही दिशा में output देता है यानि DC supply देता है कौन से supply DC supply देता है slipped ring अगला question है DC generator में किस प्रकार का voltage voltage गतिसील रूप से प्रेरित होता है यानि जो DC generator है DC generator किस प्रकार के voltage गतिसील यानि हमारा rotating EMF उत्पन होता है यह होता है प्रत्यवर्ती voltage DC generator में किस प्रकार का voltage गतिसील रूप से प्रेरित होता है इसे मैं बताया था गतिसील रूप से प्रेरित होती है ठीक बहुत ज्यादा ज्रूम हो गया है अगला कोश्चन है कि 125 नंबर कि दीशी जनरेटर फिल्ड को उद्देश क्या है फिल्ड को उद्देश क्यों क्यों यूज करते हैं सब को मालूम होना चाहिए राइट एंसर फ्लक्स उद्द करने के लिए ध्रूब को फिल्ड कोईल क्यों लगाते हैं कारण यह है कि कोईल का फ्लक्स उद्द करने के लिए ध्रूब को चुम्ब की करता है अगला कोशन है कोशन नंबर 126 है बड़े डीशी जनरेटर मसीनों के पोल को बनाने के लिए किस धात्तू का उपयोग किया जाता है जो बड़े डीशी स्टिल का फिल्ड का उच किया जाता है अगला कोशन है कियों पोल कोर टैंपिंग को डीशी जनरेटर में लिमिनेटर करते हैं इसका राइट अंसर होगा डी नंबर इसका राइट एंसर वो D नमबर भमर धारा हानी को कम करने के लिए ही हम लोग पतली पत्तियों को लिमनेट करके पोल कोर बनाते हैं अगला कोशन है 128 नमबर इलेक्टो प्लेटिंग प्रक्रिया के लिए किस प्रकार के DC जनेटर का यूज किया जाता है इलेक्टो प्लेटिंग के लिए हम लोग संट जनेटर का यूज करते हैं किसका संट जनेटर का यूज करते हैं अगला कोशन है यदि संट फिल्ड प्रतिरोद का करांतिक प्रतिरोद मान से उपर है तो DC जनेटर पर क्या प्रभाव पड़ेगा यदि संट फिल्ड प्रतुरूद क्रांतिक प्रतुरूद के मान से उपर है तो क्या प्रभाव पड़ेगा इसका राइट एंसर वसी नमबर जनरेटर बोल्टेज बनाने में विफल रहता है यदि जनरेटर है हमारा बोल्टेज नहीं बना पाएगा फैयल हो जाएगा यदि critical immune जादा है प्रतुरूद का तो अगला question है DC generator में आर्मेचर प्रतकिरिया प्रभाव क्या है जो DC generator में आर्मेचर रियक्शन का प्रभाव है यह output voltage कम हो जाता है इसके कारण ही आर्मेचर रियक्शन के प्रभाव के कारण ही बोल्टेज का मान कम हो जाता है अगला कोशन है इसी में बड़े DC जनेटर में आर्मेचर प्रत्किरिया के प्रभाव को कैसे नीट्रल किया जा सकता है जो बड़े DC generator है उसमें जो armature reaction होता है तो armature reaction को हम पर इसे कम कर सकते हैं कैसे खतम कर सकते हैं यह अपन थियोरी में पढ़े थे कि ब्रस संपर की प्रतुरोध बढ़ा कर हम लोग armature reaction की परभाव को कम कर सकते हैं अगला question है इसी में DC generator पे क्या प्रभाव होता है या जिसे लंबे समय तक बंद रखा जाए हमारा DC generator है बहुत दिनों तक बंद रखा पड़ा है तो क्या प्रभाव हो सकता है इसका राइट अंसर होगा अपने अबसी चुमकत को खो देता है यह जो DC generator पे एक सेस चुमकत श्टोर रहता है हम कोटी लेप वाउंड एक हजर आरिपियों लेप वाउंड कंड़क्टर की कुल संख्य 600 है तथा फ्लक्स प्रती पूल 0.064 बैवर है तब चार पूल डाइनमों के प्रेडित EMF यहां पर बताना है कि EMF कितना उत्पन हो रहा है कि तिसका राइट अंसर होगा 640 बोल्ट 135 नमबर कोशन है यदि मुख छेत का प्रवाई DC जनेटर में विक्रित हो जाए तो प्रेडित EMF पर क्या प्रवाव पड़ेगा इसका राइट अंसर होगा प्रेडित EMF घटता है यदि मुख छेत मेन फिल्ड प्रवाई जो DC जनेटर पे विक्रित हो जाए तो प्रेडित EM पर प्रभाव पड़ेगा वो प्रेरिती में घट जाएगा अगला कोशन है लाश्ट नंबर दीशी जनेटर का थियोरी खतम कोशन नंबर ये है 36 136 डीशी जनेटर के ब्रस में अधिक स्पार्किंग का कारण आपको सबको मालूम है कि अधिक स्पार्किंग होती है या मैने और जी अने जिस्तिती बदलते समय जब हम एम एने से जी एम एने की तरफ फ्लक्स को सिट करते हैं वहाँ पर स्पार्किंग जादा होती सबको मालूम होना चाहिए तो यह थे 136 तक अपन अब्जेक्टिव को कोशन करें बहुत भी कल्पी थे इसलिए थोड़ा फास्ट कराएं तक ही आप लोग त्योरी पढ़े होगे वह सरल थे जो डिस्कुसन करने लाइग थे उसको डिस्कुसन कर लिये हैं मिलते हैं नेस्ट क्लास पे डिसी मोटर का सुरुआत करते हैं जैही जैभारत